हलो कोमस के जीनियास, मैसल फलका एंड वेलकम टवर एक्सिलेंस फैमली चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो जिसमें हम जानेंगे बच्चत प्रवरती के बारे में हम जानेंगे हाँ बच्चत प्रवरती का अर्थ और इसको प्रभावित करने वाले तत्व जिसे घट आयाम भी कहते हैं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बच्चत प्रवरती के कौन-कौन से घट होते हैं तो फ्रेंड्स यहां पर सबसे पहले देखो प्रवरती का मतलब होता है आदत हाना बच्चत प्रवरती हमें बताना है कि बच्चत मतलब लोग सेविंग क्यों करते हैं बच्चत की आदत उन्हें किन कारणों से होती है प्रवरती मतलब आदर तो बच्चत प्रवरती के कारण क्या है तो वह कारण कहलाते है तरद वह घटक या आया ठीक तो पहले अर्थ देखो व्यक्ति की आयका वह भाग बच्चत कहलाता है जो वर्तमान उभोग पर खर्च नहीं किया जाता है व्यक्ति की आय का वो हिस्सा जिसे वह खर्च नहीं करता है और बचा कर रगता है जिसे किसी व्यक्ति के पास 1000 रुपे है तो उसमें से इसने 600 रुपे खर्च कर दिये और 400 रुपे अपने पास सेव करके रखे हैं तो ये क्या हो गई बचत तो व्यक्ति की आय का वह हिस्सा जिसे वह खर्च न करके बचा लेता है उसे बचत कहते हैं अब ऐसी बचत करने का कारण क्या रहा क्यों उसने 1600 खर्च किया और 400 बचा के रखे तो ऐसे कुछ कारण है जैसे आय बचत करने की इच्छा, दूर दर्शीता, व्यक्ति का स्वभाव और प्रतिष्टा की लालसा इन कारणों से व्यक्ति हमेशा बचत करके रखता है ठीक है डीटेल से जानते हैं पहला लिखा है आय इनकम लिखा है आय तथा बचत में परस पर प्रतिष्ट संबंध होता है आय बढ़ती है तो बचत भी बढ़ती है और आय घरती है तो बचत भी घरती है तो पहला उसने क्या बोला कि व्यक्ति बचत की साधार पर कर रहा है अपनी इंकम क्या धार पर अगर इंकम बढ़ेगी तो बचत भी बढ़ेगी और इंकम कम होगी तो बचत भी कम होगी तो आए और बचत में सीधा संबन होता है सीधा पतला एक बढ़ रहा है तो दूसरा भ घटेगा ठीक सेकेंड बचत करने की इच्छा ऐसा कोई विक्ति नहीं है जो बचत करना नहीं चाहता है तो बचत वस्तुतह बचत करने की इच्छापन निर्भर करती है यदि हम बचत करने के इच्छुख है तो बचत संभव होगी अन्यता नहीं हम पर रहें बचत प्रवरत कि प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् यदि व्यक्ति दूरदर्शी नहीं है तो बच्जट की प्रवरती नहीं होगी दूरदर्शी का मतलग होता है कि हर व्यक्ति ये चाहता है कि अगल मैं जॉब कर रहा हूं तो मैं इसमें से कुछ पैसा बचा के रखू वह पैसा मेरे घर पर इवार के काम में आएगा या कोई कोई अच्छा घर बनाने के लिए रखता है कोई गाड़ी खरीदने के लिए पैसा रखता है तो व्यक्ति दूर दर्शी होता है कोई सोस्ता है आने वाले समय में मेहंगा ही बढ़ जाएगी तो विभिन तरीके से विभिन बातों के आदार पर हर एक व्यक्ति बचत करना च मित्तिवेई व्यक्ति खर्चिले व्यक्ति के तुल्ना में अधिक बच्चत करने की स्तती में होगा तो व्यक्ति का सोभाव दो तरह के व्यक्ति होते हैं खर्चे करने वाला एक खर्चा नहीं करने वाला नहीं करने का मतलब है यहां खर्चा तो करता है लेकिन कम करता है तो ऐसा व्यक्ति, मित्तिवे व्यक्ति के पास हमेशा बचत अधिक होगी और खर्चिले व्यक्ति के पास नहीं होगी. एंड लास्ट नहीं प्रतिष्ठा की लालसा, जो व्यक्ति धनाड़ होते हैं, उन्हें विशेश सामजिक माननेता प्राप्त होती है, इसलिए बचत करने की प्रवरती बढ़ जाती है, मतलब की धनी व्यक्ति का मतलब होता है धनाड़ से. तो जो व्यक्ति धनी होते हैं, उन्हें विशेश सामजिक माननेता प्राप्त होती है, उन्हें पैसे वालों की नाम से जनल जाता है, कि वह हमाई कास में व्यक्ति पैसा वाला है, यह हमारे गाउं में व्यक्ति पैसा वाला है, तो वो व्यक्ति भी अपने एक प्रतिष्ठ पर दूर दर्श्रिता के आधर पर स्वभाव के कारण और अपनी प्रतिष्टा के कारण क्लियर अब अगर फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हो थैंक्स पूर वाचिंग दिस वीडियो बाई बाई